आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ देखे, Question में बोला गया है यहाँ पर How can we get specific prevention from certain diseases? अब diseases mention नहीं की हैं बट बात हो रहे हैं यहाँ पर certain diseases की तो आप यहाँ पर general prevention की जो methods हैं वो नहीं लिखेंगे ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं हम specific prevention की तो जैसे for example अभी COVID चल रहा है तो उसमें आपको बोला जाएगा wash hands ठीक है, तो washing hands जो है हमारा एक general criteria भी है बट specific prevention में भी आ जाता है तो wash hands यह बहुत जादा important है तो पहला हो गया washing hands second है हमारा sneeze या फिर cough in a tissue only हमेशा जब भी आपको खासी आएगी तो आप tissue में ही करेंगे ताकि जो आपके droplets हैं वो tissue पे ही आएं और हवा में न जाएं और दूसरों को contagious न करें ठीक है third, for example जब हम बात करते हैं age की तो age में हमेशा बोलते हैं that practice safer sex ठीक है आप जब भी intercourse करेंगे तो that should be safe और multiple नहीं होना चाहिए ताकि age जो है वो फैले नहीं ठीक है तो हम certain diseases की बात कर रहे हैं यह हो गया हमारे age के लिए उसके बात बात करते हैं हम यहाँ पे do not share personal items ठीक है personal items जो हैं आप उन्हें कभी भी share नहीं करेंगे personal items जैसे आपके razors, blades syringes उनको आप कभी share नहीं करेंगे किसी और के साथ में AIDS का खत्रा बहुत जादा है STD का खत्रा जो भी blood transfusion से diseases है उनका खत्रा बहुत जादा यहाँ पे भर जाता है फिफ्थ हम बात करते हैं यहाँ पे always, always, always eat या फिर use anti-biotics sensibly ठीक है anti-biotics को आपको हमेशा sensibly use करना है बहुत सारे लोग होते हैं जो anti-biotics से allergic होते हैं और उन्हें पता नहीं होता है तो हमेशा anti-biotics जो हैं वो sensibly आप use करेंगे तो यह कुछ हमारे specific prevention है to certain diseases और diseases का नाम भी मैंने साथ में बताया है आप लिख भी सकते हैं उन diseases को नहीं भी लिखेंगे तो इनसे भी काम चल जाएगा